हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अरुण और आप देख रहे हैं trade with Arun YouTube channel. दोस्तों, आज का जो टॉपिक होगा वो बिल्कुल डिफरेंट है अपने ट्रेडिंग साइकोलॉजी को लेके। आज हम बात करने वाले हैं एक अलग टॉपिक पर, जिसमें हम बात करेंगे कि अनिल अग्रवाल जो कि वेदांता ग्रुप के मालिक भी हैं, तो हम उनके बारे में बात करेंगे कि क्या वो अगले अंबानी या अडानी हो सकते हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आज का जो आर्टिकल आप अपनी वेबसाइट पर अगर आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो तो ये देखिएगा कि ये बिजनेस स्टैंडर्ड की वेबसाइट है, इस पर एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है, तो मैं इसी के बारे में आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। और दूसरी बात यह है कि इंडिया में जो पी एस यूज़ कंपनी का प्राइवेटाइजेशन जो मोदी गवर्नमेंट कर रही है, उसको लेकर हम अपने कुछ इसमें डिस्कस करेंगे इस पूरे के वीडियो में। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, आपको कुछ ना कुछ नॉलेज जरूर मिलेगी। उससे पहले जो भी इस चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक कीजिए अगर पसंद आता है, और कोई इशू है तो कमेंट कीजिए। हम आपके लिए लाइव ट्रेडिंग वीडियो से लेकर ब्रोकर्स के रिव्यू, कुछ स्टॉक के रिव्यू भी लेकर आते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं वीडियो के बारे में। तो दोस्तों, आप सबको पता है कि इंडिया में पब्लिक सेक्टर कंपनीज़ अभी मार्केट में बिकने के लिए तैयार हैं। मोदी सरकार की 2.1 लाख करोड़ का डिसइन्वेस्टमेंट प्लान की वजह से देश में दर्जनों से भी ज़्यादा पब्लिक सेक्टर कंपनीज़ बिकने के लिए तैयार हैं, जिसमें B S N L, L I C, B P C L जैसे बड़े नाम भी हैं। इस बिकवाली के मौसम में सबसे ज़्यादा फ़ायदा कौन उठाएगा? सबसे आगे नाम आ रहा है वेदांता के अनिल अग्रवाल का, जिन्होंने अपने प्लान का खुलासा पहले ही कर दिया है कि वो 10 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं इंडिया के प्राइवेटाइजेशन में। इस फंडिंग के बाद क्या अनिल अग्रवाल रिलायंस या अडानी के ब्रैकेट में आ पाएंगे? इसका जवाब जानने के लिए आपको टाइम का वेट करना ही पड़ेगा। मगर एक बात ये है कि प्राइवेटाइजेशन के इस दौर में सबसे ज़्यादा फ़ायदा अगर किसी को होगा तो शायद इंडिया के अनएम्प्लॉयड यूथ सेगमेंट को, क्योंकि उस उनके लिए जॉब जनरेशन जनरेट होने के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। लेकिन ये सब प्राइवेट होगा, इसमें भी कोई शक नहीं है। अब बात करते हैं इंडिया के पीएसयू डिसइन्वेस्टमेंट की कि क्या है ये प्लान। इंडिया की मोदी सरकार ने इंडिया के बीमारू पीएसयू कंपनीज़ को बचाने का प्लान इसलिए किया क्योंकि उनको ये लगा कि ये कंपनियां कभी प्रॉफिटेबल नहीं हो सकती हैं और इनको ऑपरेट करना सिर्फ घाटे का मामला होगा। यही वजह है कि गवर्नमेंट के 2021 फिस्कल में 2.1 लाख करोड़ रुपए उठाने का टारगेट रखा, वो भी सिर्फ पीएसयू कंपनी को बेचकर। इस लिस्ट में सबसे आगे है पीएसबी यानी कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स, जो बहुत बुरे हालात में चल रहे थे। उसके बाद आता है बीएसएनएल का प्राइवेटाइजेशन, रेलवेज़ और एलआईसी एंड भारत पेट्रोलियम का प्राइवेटाइजेशन। प्राइवेटाइजेशन का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जहां सरकार कुछ कंपनीज़ को चला रही थी, उसके मैनेजमेंट को संभाल रही थी, वहीं पर प्राइवेट कंपनीज़ आएंगी और वो इन कंपनीज़ को ऑपरेट करेंगी, उनको मैनेज करेंगी। इसमें क्या चेंजेस होगा? सबसे पहले पूरा मैनेजमेंट स्टाइल बदलेगा, वर्किंग एथिक्स बदलेंगी और प्रॉफिटेबिलिटी को प्रायोरिटाइज़ किया जाएगा, यानी कि प्रॉफिटेबिलिटी सबसे ज़्यादा देखी जाएगी। तो कंपनियां शायद लॉन्ग रन यानी 5-10 साल में प्रॉफिटेबल भी बन जाएं, लेकिन इससे एग्जिस्टिंग वर्कफोर्स में भी बड़ा बदलाव आ सकता है। वॉलेंट्री रिटायरमेंट और पेंशन ख़त्म होने वाली बात भी हो रही है, जिसकी वजह से आपने देखा होगा कि बहुत सारे सेक्टर में इसका विरोध भी हो रहा है। कुछ लोगों कुछ लोगों के ये भी कहना है कि बीपीसीएल और बीएसएनएल को अगर सरकार ठीक तरीके से चलाती तो ये प्राइवेटाइजेशन से ज़्यादा फ़ायदा दे सकती थी लॉन्ग टाइम में। लेकिन ये कैपिटलिज्म वर्सेस सोशलिज्म वाली बात हम कोई और वीडियो में करेंगे। फिलहाल हम देखेंगे कि इस प्राइवेटाइजेशन में कैसे अनिल अग्रवाल एक बड़े खिलाड़ी के तरीके से आगे आ रहे हैं। अब बात करते हैं अनिल अग्रवाल हैं कौन और वेदांता से इनका क्या संबंध है। अनिल अग्रवाल इंडिया के कमोडिटी मार्केट के टाइकून हैं और मेटल किंग के नाम से भी जाने जाते हैं। इन्होंने इंडियन गवर्नमेंट की 2000 वाले प्राइवेटाइजेशन के दौरान भारत एल्यूमिनियम को ख़रीदा था और उसके फॉर्चून्स पूरा 360 डी 360 डिग्री चेंज करके रख दिया। देश के और भी कई सारे मेटल एंड माइनिंग कंपनीज को एक्वायर करने के बाद फिलहाल उनका नेटवर्थ है 2.5 billion dollar Bloomberg index index के हिसाब से। फिलहाल 20 साल बाद फिर से जब एनडीए सरकार पावर में है तो अनिल अग्रवाल फिर से एक बार एक और जंप की प्रिपरेशन में है। इस बार उनकी नज़र में इंडिया के कुछ प्राइवेट कंपनी हैं, लेकिन इस बार वो अकेले नहीं हैं। अनिल अग्रवाल ने London based Centris asset management के साथ मिलकर इंडिया के डिसइन्वेस्टमेंट प्लान में हिस्सा लेने का डिसीजन लिया है और उनका प्राइमरी टारगेट है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि बीपीसीएल। अब दोस्तों हम बात करते हैं प्राइवेट इकोनॉमी की। दोस्तों बेसिक इकोनॉमी की बात करते हैं तो किसी भी देश की इकोनॉमी उसकी manufacturing, agriculture and private industry के ऊपर टिकी हुई है। जब कोई भी गवर्नमेंट अपने सारे मेजर कंपनीज या होल्डिंग को प्राइवेट कंपनीज के हाथों में दे देती है, तब सबसे बड़ा खतरा ये रहता है कि गवर्नमेंट रेगुलेशन या सिक्योरिटी कवर मेजर वर्कफोर्स के पास से हट जाता है। इंडिया में मेजर कॉरपोरेशन में से रिलायंस एक है, अडानी दूसरी है और टाटा ग्रुप तीसरा है। इसको छोड़ के काफ़ी सारी आईटी कंपनी हैं जो इंडिया की ग्रोथ में मेजर हिस्सेदारी रखते हैं। लेकिन कुछ ऐसी कंपनीज हैं जैसे B S N L, O N G C, B P C L, L I C ऐसे भी थे जिनको इंडिया के ज्वेल्स कहा जाता था और उनमें से अगर B P C L, L I C, B S N L को बेच दिया जाए तो फिर वो एक नेगेटिव स्टेप भी हो सकता है। और फिर अगर पूरे इंडिया में रिलायंस, अडानी, टाटा या वेदांता ग्रुप जैसे चार या पांच मेजर प्राइवेट प्लेयर हों तो फिर देश की इकोनॉमी और शेयर मार्केट इन बिग प्लेयर्स के ऊपर डिपेंडेंट रहेगी। इनके ऊपर कोई भी इम्पैक्ट आया तो पूरी इकोनॉमी और देश की पॉपुलेशन सफ़र करेगा और अगर ऐसा हुआ तो देश की पब्लिक और पब्लिक और इकोनॉमी के ऊपर सरकार का कंट्रोल बहुत कम रह जाएगा। सरकार का काम सिर्फ टैक्स कलेक्ट करना नहीं है, बल्कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना है और पब्लिक को हेल्थ केयर और सेफ्टी नेट प्रोवाइड करना भी है। इंडिया की 130 करोड़ पॉपुलेशन को सेफ्टी नेट के अंदर लाने के लिए जितना पैसा चाहिए उतना जीडीपी इंडिया के पास है नहीं और होने में भी बहुत दिन लगेगा। लेकिन अगर सिर्फ जीडीपी नंबर्स के पीछे भागते भागते हम अपने मेजर वर्कफोर्स और पॉपुलेशन के वेलफेयर को इग्नोर करें, ज़्यादा पैसा मिल रहा है इसलिए पेंशन बंद कर दें, स्टेक वाले सरकारी कंपनीज को बेच दें बड़े बड़े प्राइवेट कॉरपोरेट हाउसेस के पास, तो फिर वो कितना रिस्की होगा ये तो टाइम ही बता पाएगा। लेकिन इंडिया के अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए कोरोना पेंडेमिक के एक ऐसा टाइम लेके आया है जिसकी वजह से उनके सारे सेविंग से लेकर उनके होप्स भी नीचे आ गए हैं। शेयर मार्केट भी तीन चार बड़े प्लेयर्स के मूवमेंट से ही इम्पैक्टेड हो रहा है और यही वजह है कि प्राइवेट कि प्राइवेटाइजेशन के टाइम पर जब एक बड़ा बिजनेस हाउस आगे आके मेजर प्लेयर को खरीदने की बात करता है तो लोगों को यही लगता है कि इससे कॉमन लोगों को कोई फ़र्क नहीं आएगा, सब वैसा ही चलेगा। जैसे पेंडेमिक में सेविंग्स खोने के बाद भी देश के गरीब लोगों को कोई राहत नहीं मिली और रिलायंस अडानी जैसे फर्म करोड़ का मुनाफा पेंडेमिक लॉकडाउन में भी कमा गए। तो आने वाले दिनों में देखना इंटरेस्टिंग होगा कि इंडिया क्या सिर्फ एक प्राइवेट इकोनॉमी बन के रह जाएगी, क्या इंडिया के फाउंडेशन के वक्त पब्लिक वेलफेयर को जो इम्पोर्टेंस दिया गया था उसको फॉलो किया जाएगा, या फिर दुनिया में जो ट्रेंड चल रहा है उसको फॉलो करते हुए इंडिया की पूरी वेल्थ कुछ कॉर्पोरेट हाउस ऑफ के billion of profit and loss account में अटक कर रह जाएगी। वेदांता के इस इन्वेस्टमेंट न्यूज़ की वजह से उनके शेयर पे भी इम्पैक्ट हुआ है, इन्वेस्टर को पैसा कमाने का मौका मिला है। मेरी यही होप है कि आने वाले दिनों में सिर्फ शेयर मार्केट ही नहीं बल्कि देश के यूथ को एम्प्लॉयमेंट का और पैसा कमाने के नए रास्तों का पता चले। तो दोस्तों ये था, ये जो न्यूज़ मैंने आपको बताई है, ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस सब का पूरा निचोड़। तो I hope आपको आप, आ, आज का वीडियो पसंद आया होगा। आपको इसमें अपने जो भी व्यूज़ हैं आप प्लीज़ कमेंट में लिख कर मुझे बताइएगा। Thank you दोस्तों, thank you so much, good day.